मद्य पर्देश में खर्गोन के उन थाने में इसी वर्ष घटी घटना के इंतरगत अपर सत्रन्यायधिश महोद्या गीता सोलंकी ने आरोपी सूरस को तीन वर्ष की सजा सुनाई हैं खर्गोन लोक अभियोजन अधिकारी डी एस्तोमर ने बताया कि सूरस पिडिता के घर बूरी नियत से घुसा वह उसको छेट चाल की जिस पर से पिडिता ने उन थाने पर रिपोर्ट दर्च कराई थी उस पर से पूलिस थाना उन के विवेचक के द्वारा धारा 354 वधारा 352 एवं पोस को एक्ट में मुकदमा पंजीबत किया गया जिस पर सूरस को न्यायाले द्वारा कठो डण के साथ तीन वर्ष की सजा सुनाई गई यह थाना उन चेंटा की घट्टा है गट्टा जरां 11 जून 2019 के पिलिता अपने घर में काम पर रही थी तब आरोपी सूरज घर के अंदर उसकर आया गुष्कर आया गुरी नियस से उसका हांग पकड़ा उसके साथ छेड़खा नी थी इसके उपरां पिलिता ने अपने घर्ट्टा की यानकरी माता पिता को दी माता पिता के साथ हनाहून पर लाकर रिपोर्ट लेकर आई पुलिस ने विवेशना के उपरां के भारा तीन सो चौगण और धारा 452 और ऑक सो अक्की धारा 11 बटा 12 के अंदर कर अभियोग पत्र कि विशारत के उपरां मानित दिती अबर सत्रेया थी होदया स्रीमती गीता सुरंती द्वारा आरूपी को भारा तीन सो चौगण में एक वर्ट का सस्रम कारावास और एक हजार रूपे अंदर, भारा 452 में तीन वर्ट का कारावास और तीन रूपे अंदर, और 580 धारा 11 पर तीन वर्ट का तारवास और तीन हैंपे अंदर शिद दित करने का आधिस पदा गिया है, साती विडिता को चारा रूपे छटी कुपी को दिये हाने का आधिस प्रावास और तीन हैं पर जेबी बांक्वेट्स लाए है, इंक्रेडिबल मारिज पलेस राज घराना, और पर दिया है, इसे हिए लडिए स्टावराण पाने के लिए बाल इकन को दिक तर हमारी चैनल को लाइब, शेर और शर्च्राइब करें घरने वाल